तो अभी हम हैं Virendra kia Etawah में, और अगर आप Kia की किसी गाड़ी में डील करना चाहते हैं तो आपको जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एड्रेस और सेल्स एग्जीक्यूटिव्स का नंबर भी जो है मैं इसमें प्रोवाइड कर दूंगा। आप जो है अगर Kia की किसी गाड़ी को परचेज़ करना चाहते हैं तो आप इन लोगों से कॉन्टैक्ट ज़रूर कर सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले भाई Kia seltos की, और ये जो है htx वेरिएंट है, ये सेकंड टॉप वेरिएंट है। जी टी लाइन की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, तो htx प्लस इससे ऊपर जो है आता है, और ये जो है सेकंड टॉप वेरिएंट है htx में। अब देखते हैं यार इसमें किस तरीके के फीचर्स वगैरह प्रोवाइड किए गए हैं। तब तक के लिए इसका वॉक अराउंड हम आपको दिखा देते हैं कि ये रियर से इसका जो है कैसा लुक है और साइड प्रोफाइल जो है इसकी किस तरीके की लगती है। तो ये होपफुली जो है आपको ये गाड़ी जो है ज़रूर पसंद आने वाली है, और फीचर्स भी जो है इसमें काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं आपको देखने के लिए। तो कुछ इस तरीके की फ्रंट प्रोफाइल आपको जो है Kia seltos की देखने को मिल जाती है, और यहाँ पर जो है बीच में आपको Kia का नया वाला लोगो देखने को मिल जाता है। और बीच में अगर ग्रिल की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है पियानो ब्लैक फिनिश वाली ग्रिल देखने को मिलती है। और ये जो पैटर्न है ऊपर नीचे जो सिल्वर फिनिश वाला पैटर्न है, ये आपको जो है अदर वेरिएंट्स में भी, इससे नीचे वाले वेरिएंट्स में भी देखने को मिल जाता है सेम ही। और ये स्किड प्लेट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट्स जो है प्रोवाइड करी गई हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं टोइंग हुक जो है आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। तो हेडलाइट्स की बात करें तो यार ये जो है काफ़ी बड़ा डिफरेंस है इससे पहले के वेरिएंट्स में। दो इसमें लो बीम के लिए और दो जो है हाई बीम के लिए और डी आर एल्स, और नीचे आपको जो है L E D fog lamps trio setup देखने को मिल जाता है। पर्सनली अगर मैं बात करूं तो यार मैं प्रेफर करता हूं कि जो फॉग लैम्प्स हैं वो येलो कलर में ही होनी चाहिए, क्योंकि उनकी विजिबिलिटी जो है मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छी रहती है। बाकी अपनी अपनी चॉइस होती है, बाकी कंपनी का अपना अपना मानना है कि वो उनको जो है क्या सही लग रहा है अपर वेरिएंट्स में, किस तरीके की देनी चाहिए, एलईडी देनी चाहिए या फिर येलो कलर में हेलोजन में देनी चाहिए। तो अगर टायर प्रोफाइल की बात करें तो यार कुछ इस तरीके की टायर प्रोफाइल हमें देखने को मिल जाती है। जेके टायर्स इसमें आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं, बीच में Kia का लोगो, फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स, रियर में भी आपको जो है डिस्क ब्रेक्स प्रोवाइड की जाती हैं बेस वेरिएंट से ही। और टायर प्रोफाइल की अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर आपको जो है 17 इंचेस के टायर प्रोवाइड किए गए हैं, और इसी वेरिएंट से मुझे लगता है 17 इंचेस टायर आना शुरू होते हैं। इससे जो लोअर वेरिएंट्स हैं वहाँ तक आपको जो है 16 इंचेस व्हील्स जो है देखने को मिल जाते हैं। और ओ आर वी एम पे ही आपको इंडिकेटर्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, और साइड लुक आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिल जाता है। और जो डोर हैंडल्स हैं वो भी आपको जो है क्रोम फिनिश उनके ऊपर भी आपको जो है दी जा रही है कंपनी की तरफ से। पर आपको जो है मड फ्लैप्स भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं इस वाले वेरिएंट में, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। मानसून के सीज़न में ये एक्सेसरीज जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और क्रोम फिनिश जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रंट से लेके रियर तक आपको जो है दी गई है। और ये जो है फ्यूल लोड यहाँ पर आपको दी गई है, 50 लीटर्स का फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। और रियर में भी आपको जो है यहाँ पर डिस्क ब्रेक्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं। और रियर लुक की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके का लुक जो है आपको देखने को मिलता है। और शाइनी जो है क्रोम फिनिश यहाँ पर आपको पीछे देखने को मिलती है, उसी पर Kia का लोगो। लेकिन विजिबिलिटी की अगर बात करें तो थोड़ा सा विजिबिलिटी उतनी अच्छी नहीं यहाँ पर उनको मिलती है Kia के लोगों की। seltos की बैजिंग और ये जो है कुछ इस तरीके की आपको जो है बैक लाइट आपको देखने को मिल जाती है, पूरा एलईडी में सेटअप है इसका। और बीच में आपको Kia का लोगो यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और ये जो है रियर में आपको यहाँ पर वाइपर प्रोवाइड किया जा रहा है और डिफॉगर्स भी आपको इस वाले वेरिएंट में मिलते हैं। और हाई माउंट स्टॉप लैम्प जो है आपको वो स्पॉइलर पे ही देखने को मिलती है, शार्क फिन एंटीना और सनरूफ की प्लेसिंग भी जो है इसमें आपको देखने को मिल जाती है, रूफ रेल्स भी मिल जाती हैं। कैमरा की बात करें तो यहाँ पर आपको Kia के लोगों के नीचे यहीं पर आपको जो है कैमरा की प्लेसिंग दी गई है। और स्किड प्लेट्स की बात करें, सिल्वर फिनिश में आपको जो है स्किड प्लेट्स देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको टोइंग हुक देखने को मिल जाता है। और पार्किंग सेंसर की अगर हम बात करें तो टोइंग हुक के साथ साथ यहाँ पर आपको चार पार्किंग सेंसर प्रोवाइड किए जा रहे हैं रियर में, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। और जनरली आजकल गाड़ियों में दो ही जो है कंपनीज़ प्रोवाइड करने लगी हैं, ऐसा क्यों करती हैं उसके बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं IVT की यहाँ पर आपको बैजिंग देखने को मिल जाती है। ये जो है IVT engine है Kia seltos का। और ये जो है यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर आपको ड्राइवर साइड में देखने को मिल जाता है। और अगर इसके डोर पैनल की बात करें तो डुअल टोन में आपको जो है इसका डोर देखने को मिलता है। यहाँ पर जो है डोर में सॉफ्ट टच का यूज़ किया गया है और ऊपर आप देख सकते हैं पियानो ब्लैक फिनिश। और यहाँ पर आपको चारों विंडोज़ के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं और ORVM को यहाँ से आप ओपन क्लोज कर सकते हैं। स्पीकर की प्लेसिंग नीचे आपको देखने को मिल जाती है, बॉटल होल्डर मिल जाता है और यहाँ पर कुछ फाइल फोल्डर के लिए स्पेस आपको देखने को मिल जाता है। और नीचे आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्यूल कैप एक्सेस कर सकते हैं, यहाँ से आप बोनट को एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो है ट्रैक्शन कंट्रोल देखने को मिल जाता है और इससे आप जो है इसकी ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं इसके मीटर की। और अगर सीट्स की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है वेंटिलेटेड सीट्स देखने को मिल जाती हैं और फ्रंट में आपको जो है एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी दिए गए हैं। हाइट एडजस्ट यहाँ पर आपको मैनुअली करनी पड़ेगी, आपको ऑटोमेटिक एडजस्ट का ऑप्शन नहीं दिया गया है। मैनुअली भी आप जो है ड्राइवर सीट को ईजिली एक्सेस कर सकते हैं। तो अब अंदर चलते हैं भाई, देखते हैं किस तरीके के इंटीरियर वगैरह इसका दिया गया है। तो स्टीयरिंग की अगर हम बात करें तो यार हमको डी कट स्टीयरिंग यहाँ पर देखने को मिल जाता है और बीच में आपको Kia का लोगो देखने को मिल जाता है और पैडल शिफ्टर्स भी आप देख सकते हैं इसमें आपको प्रोवाइड किए गए हैं, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। राइट में आपको क्रूज़ कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं, लेफ्ट में आपको वॉल्यूम के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से आप स्टीयरिंग की हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। टिल्ट एंड टेलीस्कोपिंग दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर आपको प्रोवाइड किए गए हैं Seltos HTX plus में। और यहाँ पर आपको वाइपर के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं और राइट साइड में आपको जो है हेडलाइट के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं। और पैडल शिफ्टर्स भी आपको जो है इस वाले वेरिएंट में देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको टेन इंचेस की स्क्रीन देखने को मिल जाती है म्यूजिक सिस्टम की, और बीच में आपको हैजार्ड के कंट्रोल्स और कुछ इस तरीके के एसी वेंट्स आपको देखने को मिल जाते हैं इसमें। और यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल और यहाँ पर जो है आपको ऑटोमेटिक गियर बॉक्स भी जो है देखने को मिल जाता है।
जिसमें आपको parking mode, reverse mode, neutral और ड्राइव मोड आपको देखने को मिल जाते हैं। ये जो है यहाँ पर आपको ड्राइविंग मोड्स मिल जाते हैं और यहाँ से आप जो है रियर व्यू ऑन कर सकते हैं। और ये जो है यहाँ पर आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट और दो यूएसबी पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं और उसके ऊपर भी कुछ थोड़ा बहुत स्टोरेज स्पेस आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको आगे स्पीकर की प्लेसिंग देखने को मिल जाती है डैशबोर्ड पर ही। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं लेदर फिनिश और जो है सॉफ्ट टच का यूज़ किया गया है। और अगर इसके ग्लव बॉक्स की बात करें तो कुछ इस तरीके का आपको ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है Kia seltos में। हैंड ब्रेक में आपको देख सकते हैं सिल्वर फिनिश में टिप दी गई है। और आर्मरेस्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको इतना स्टोरेज स्पेस में देखने को मिल जाता है जो कि ठीक ठाक है। और सनवाइज़र की अगर हम बात करें तो ड्राइवर साइड में आपको जो है वैनिटी मिरर देखने को नहीं मिलता है। आईआरवीएम आपको जो है ऑटो एडजस्ट वाला देखने को मिल जाता है इस वाले वेरिएंट में। और सनग्लास होल्डर और सनरूफ के कंट्रोल्स और यहाँ पर आपको जो है केबिन लाइट्स देखने को मिल जाती हैं जो कि आपको एलईडी में प्रोवाइड की गई हैं, देखने में जो है काफ़ी अच्छी लगती हैं। और को ड्राइवर साइड की अगर हम बात करें सनवाइज़र की तो वहाँ पर आपको वैनिटी मिरर देखने को मिल जाता है। सनरूफ आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की आपको नॉर्मल सनरूफ दी गई है, पैनोरामिक यहाँ पर आपको प्रोवाइड नहीं की गई है। तो अब इसके रियर सीट पे चलते हैं और देखते हैं किस तरीके का स्पेस वगैरह आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर डोर हैंडल भी आपको क्रोम फिनिश में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर आपको सन शेड्स आपको देखने को मिल जाते हैं पैसेंजर्स के लिए, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है, इससे कि आपकी गाड़ी जो इतनी ज़्यादा गर्म नहीं होगी धूप में। इसको वापस निकाल देते हैं। अब ये आप देख सकते हैं डोर हैंडल जो है यार काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, प्रीमियम फील कराते हैं। और ये जो है बीच में आप पियानो ब्लैक फिनिश का यूज़ देख सकते हैं और सॉफ्ट टच का यूज़ यहाँ पर पैसेंजर्स के लिए भी किया गया है। स्पीकर की प्लेसिंग आप देख सकते हैं नीचे की तरफ और वहीं पे आपको बॉटल होल्डर और कुछ स्पेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप seltos की बैजिंग देख सकते हैं। और अब अंदर आके देखते हैं यार किस तरीके का स्पेस वगैरह इसमें दिया गया है। और htx में आपको जो है यहाँ पर स्मार्ट एयर प्यूरीफायर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और इसको जो है अभी मैं आपको थोड़ी देर बाद अच्छे से दिखा दूंगा लास्ट में। और अब देखते हैं इसके जो है रियर एसी वेंट कुछ इस तरीके के आपको देखने को मिल जाते हैं। और नीचे जो है इसमें आपको यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाती है और वहीं पर मोबाइल के लिए थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है। और केबिन लाइट्स की अगर हम बात करें तो एलईडी में आपको केबिन लाइट्स देखने को मिलती हैं, जो कि यार देखने में काफ़ी मुझे तो अच्छी लगती हैं, प्रीमियम फील कराती हैं। और इसके अलावा यहाँ पर आप देखें ग्रैब हैंडल जो है वो आपको कोट हैंगर के साथ दिया गया है और जो है सॉफ्ट फोल्ड वाला ग्रैब हैंडल आपको दिया गया है। यहाँ पर आपको रियर में आर्मरेस्ट देखने को मिल जाता है और एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको जो है तीन यहाँ पर डेडिकेटेड दिए गए हैं, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब आपको मैं दिखा देता हूँ एयर प्यूरीफायर किस तरीके का इसका है। ये देखो इस तरीके का एयर प्यूरीफायर आपको देखने को मिल जाता है seltos htx में। अब इसके बूट स्पेस की अगर हम बात करें तो यार बूट आपको देखो 433 लीटर का बूट स्पेस यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और बूट लैंप भी यहाँ पर आपको दी गई है, जिससे आप रात में जो है लगेज निकाल अपना रख सकते हैं, तो आपको जो है दिक्कत वहाँ पे नहीं होगी। और स्पेयर व्हील की अगर हम बात करें तो एक इंच छोटा दिया गया है, 16 इंचेस का स्पेयर व्हील आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है।
तो अब यार डिक्की को क्लोज़ कर देते हैं और अब जो है इस रिव्यू को यहीं पर जो है एंड कर देते हैं। तो भाई ये कुछ इस तरीके का रिव्यू था हमारा seltos htx का, और आप जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको Kia seltos htx कैसी लगती है और आप ये लेना चाहेंगे या नहीं। और एक बार फिर से आपको याद दिला दूं, अगर आप जो है Kia की कोई गाड़ी परचेज़ करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके कॉन्टैक्ट चेक कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।